राजस्थान के झुंझुनू जिले में आज भी एक परिवार बिल्कुल पारंपरिक तरीके से देसी घी निकालता हुआ आ रहा है। तो इस वीडियो में आज हम आपको ये बताने वाले हैं कि ये देसी घी किस तरीके से बनाया जाता है, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। घी बनाने की शुरुआत होती है गाय के दूध से, जिसे निकाला जाता है देसी गाय से। और अगर आपको अच्छा घी चाहिए तो आपको अच्छा दूध चाहिए होगा, जिसके लिए गाय को अच्छा चारा डालना होता है, जिसके अंदर एक से बढ़कर एक पौष्टिक तत्व होते हैं। दूध पे सबसे पहला हिस्सा होता है माँ के बच्चे का, इसलिए सबसे पहले बछड़े को दूध पिलाया जाता है, फिर उसके बाद दूध निकाला जाता है, जिसमें सबसे पहले थनों को साफ किया जाता है, फिर हाथों से दूध को चोया जाता है। दूध जब निकल जाता है तब इसको लेके जाया जाता है और एक मिट्टी के बर्तन में सजो के रख दिया जाता है, जब तक कि इसको गर्म ना किया जाए। और ये दूध निकालने और सहेजने की प्रक्रिया तब तक चली रहती है जितना ऑर्डर आता है उसी के हिसाब से दूध निकाला जाता है। दूध सहेजने के बाद अब जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है इसको तुरंत गर्म करना, नहीं तो पूरा दूध जो इकट्ठा किया है वो खराब हो जाएगा।
हम्म देखो इधर।
तो इसके लिए गोबर के कंडों को इकट्ठा करके लेकर आया जाता है और चूल्हे में छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल दिया जाता है। इस दूध के गर्म करने की प्रक्रिया भी बिल्कुल अलग है बाकी दूध से, क्योंकि उपलों को पूरी तरीके से आग नहीं लगाई जाती। इसके अंदर एक छोटा सा कोयला डाला जाता है जो कि उपलों को धीरे-धीरे जलाता है और इस दूध को 8 से 9 घंटे तक पकाया जाता है इस हल्की आंच पे, ताकि इसमें से ज्यादा से ज्यादा मलाई आ सके। दूध को उपलों पे रख के 8 से 9 घंटे छोड़ दिया जाता है और फिर ढक दिया जाता है। दूध जब पक जाता है तब ये हल्के लाल रंग का हो जाता है, क्योंकि इसके अंदर से पूरी मलाई आ जाती है, जैसा कि आप वीडियो में देख ही रहे हैं। अब इस मलाई वाले दूध को दही में कन्वर्ट किया जाता है, जिसके लिए इसमें छाछ मिला के इसको रात भर के लिए छोड़ दिया जाता है ताकि एक अच्छी क्वालिटी की दही बन सके। रात भर छोड़ने के बाद जब ये दही बन जाती है तो जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है इस दही में से मक्खन को अलग कर देना, क्योंकि मक्खन ही एक ऐसा स्रोत है जिससे घी बनाया जाता है। और अब आप इस टाइम पे देख के हैरान हो जाओगे कि मक्खन को दही से किस तरीके से अलग किया जाता है। जी हाँ, बिल्कुल देसी तरीके से। ये 5000 साल पुराना तरीका है जो ये फैमिली आज भी यूज करती है घी बनाने के लिए। जब मक्खन दही से अलग हो जाता है तब इसको अलग कुल्हड़ में रख दिया जाता है ताकि इसको गर्म करके इसका घी निकाला जा सके और जो बची हुई छाछ होती है वो वापस गाय या भैंस को पिला दी जाती है। मक्खन निकलने के बाद अब जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो है इस मक्खन को गर्म करना, जिसको 1 से 1.5 या फिर 2 घंटे तक भी गर्म किया जाता है ताकि इसमें से सारा घी निकल जाए। और जब मक्खन गर्म हो जाता है तब ये बिल्कुल घी छोड़ देता है, जैसा कि आप देख ही रहे हैं। घी निकलने के बाद इसको बॉटल्स में पैक कर दिया जाता है और लेबलिंग लगा दी जाती है और इसी तरीके से तैयार होता है शुद्ध ए टू गाय का बिलोना पुरानी ढाणी का घी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, पेज को फॉलो करिएगा।
करने के लिए जी मेरा मोबाइल नंबर है नौ सौ चौवन नब्बे पचास सत्रह नौ। इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी खुद की वेबसाइट भी है पुरानी ढाणी के नाम से, वहाँ से भी ऑर्डर कर सकते हो।
ठीक।